सो डेटाबेस हर एक ऑर्गेनाइजेशन का या फिर कॉरपोरेट का एक बैकबोन होता है। तो अब वो ज़माना नहीं रह गया कि हम डिटेल्स या फिर डेटा जो भी हम पर्चों में या फिर पेपर फाइल्स में लिख के रखें। तो ये अभी डिजिटल सब कुछ डिजिटली रखा जाता है और जितने भी डेटा हमारे पास रहते हैं या फिर वो यूज़र का नाम, एड्रेस, क्रेडिट कार्ड के डिटेल्स, वो सब हम डेटाबेस में स्टोर करके रखते हैं। और क्या हो यही डेटाबेस हैक हो जाए तो यूज़र्स के सारी इंफॉर्मेशन और क्रेडिट कार्ड के डिटेल्स और या फिर क्रेडेंशियल वो हमारे हैकर के पास आ जाता है और वो उसे मैनिपुलेट भी कर सकता है डेटा को। सो, बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। सो, अब बात कर लेते हैं SQL Injection क्या होते हैं। एक्चुअली एक साइबर अटैक है जिसमें पर्टिकुलरली एक हैकर इनपुट देता है डेटाबेस में जो कि कुछ भी हो सकता है, एसक्यूएल रिलेटेड रहता है। उसके बाद हैकर के पास वो डिटेल्स आ जाते हैं जो कि उसे वो पासवर्ड के द्वारा ही मिलना चाहिए, वो लॉगिन कर जाता है विदाउट पासवर्ड। तो ये फिर बहुत ही दिक्कत की बात हो जाती है अगर कोई भी लॉगिन पेज कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है हैकर की वजह से। सो, अब बात करते हैं हम यूज़ करने वाले SQLMap के बारे में। तो SQLMap एक ओपन सोर्स टूल है जो कि हम इसमें यूज़ करने वाले, जो कि हमारे कई सारे कामों को ऑटोमेट करेगा। तो मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि हमें जो भी करने वाला हूँ या फिर जो भी आपको दिखाऊंगा ये सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए कि कैसे हम डेटाबेस को सिक्योर करें या फिर क्रेडेंशियल्स कैसे रिलीज़ हो जाते हैं। तो फिर अगर आप कुछ भी इससे करते हो तो I am not responsible for that. तो सबसे पहले मैं आपको एक वेबसाइट दिखाना चाहूँगा जिस पे हम टेस्टिंग करने वाले, क्योंकि वो वेबसाइट ऑलरेडी टेस्टिंग पर्पज़ के लिए, तो मैं किसी वेब पर्टिकुलर वेबसाइट को हम नहीं करने वाला, उस पर हम टेस्ट कर सकते। सो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ और हम एंटर करते तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वेबसाइट है और मैं इसका लॉगिन पेज दिखाना चाहूँगा स्लैश ओके। तो यहाँ पे मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा। तो यहाँ पे हमें यूज़र नेम नहीं पता और ये पासवर्ड नहीं पता। फॉर एग्जांपल आप मान के चलिए ये आपके कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी का वेबसाइट है जिसमें डेटाबेस स्टोर रहते। तो फिर हम यहाँ पे अगर हम कुछ भी डालते हैं फॉर एग्जांपल एडमिन, और यहाँ पे नीचे हम डाल देते हैं एडमिन और करते हैं एंटर, तो ये लॉगिन नहीं हो रहा। तो हमें इसका पासवर्ड और कुछ भी नहीं पता। इस पे हम एसक्यूएल अटैक करने वाले, जो कि ये ऑलरेडी वनरेबल है SQL Injection से। तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले SQLMap के बारे में, जो कि मैंने आपको बता दिया क्या होता है। तो आइए हम इसके कुछ पैरामीटर्स दे देते हैं और जो भी कमांड्स या फिर नोट्स है वो मैं आपको नीचे दे दूंगा, कंप्लीट नोट्स है, आप उसे ध्यान से पढ़ लेना। और मैं नहीं चाहता कि जो भी कमांड्स है वो आप इसे रट ले, मैं चाहता हूँ कि आप एसक्यूएल का जो भी लैंग्वेज है वो सीख ले, ताकि आपको जो भी इनपुट देना वो अपने हिसाब से दो और आप समझ जाओ।
सो, हमने यहाँ पे ये यू आर एल दे दिया, वो हाइफन यू यू आर एल देने के लिए था। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैं आप मैंने SQLMap tool use किया है और यहाँ पे हम करेंगे क्रॉल, ताकि हम हमारे पास जो भी, एक मिनट हम मैं इसे पहले टाइप कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्रॉल किया, यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ, फिर बताता हूँ। तो यहाँ पे आ, क्या होता है, हमारे पास जो भी वेबसाइट है, वेबसाइट के अंदर भी कई सारे डोमेन होते हैं, यानी कि डायरेक्टरीज होते हैं। तो हमें उसके वेबसाइट के अंदर भी जाना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारा पैरामीटर था टेस्ट वल्नब डॉट पी एच पी था, उसके अंदर लॉगिन भी था, लॉग आउट भी था। तो हम अंदर तक जा रहे हैं और कहाँ तक वन vulnerabilities प्रेजेंट है हम वो चेक करने वाले हैं। तो फिर मैं यहाँ पे एंटर्स कर देता हूँ, इसका नॉर्मल डिफ़ॉल्ट है वही चेकिंग करेंगे हम। तो हम इसका वल्नरेबल जो पर्टिकुलर वेब है वो फाइंड करेंगे। ओके, तो ये कंप्लीट हो गया है। तो आइए हम देखते हैं इसके यूआरएल हमें मिला है कि नहीं। सो इसे फाइंड करना पड़ेगा यहाँ पे अटैक में, एक मिनट, हाँ ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें आ, मिल चुका है ये जो यूआरएल है, इसे हम कॉपी लिंक कर लेते हैं। सॉरी ये तो ओपन हो गया। सो इसे हम कॉपी सिलेक्शन कर लेते हैं और आगे हम करेंगे इस पर अटैक और इसके जो भी डेटाबेस है उसे हम फेच करेंगे। तो सबसे पहले मैं SQLMap कॉल दे देता हूँ और उसके बाद यूआरएल, और यहाँ पे मैं यूआरएल पेस्ट कर दूँगा। उसके बाद जो डेटाबेस बनते वो तो हमें डेटाबेस का ही नाम नहीं पता, तो वो भी फाइंड करने के लिए हमारे पास कुछ पर्टिकुलर कमांड्स है, तो आइए देख लेते हैं हम उसे। ओके, तो यहाँ पे हमने डाल दिया है। यहाँ पे हमें करंट यूज़र चाहिए और जो भी डेटाबेस है उसके नाम चाहिए और यहाँ पे होस्ट नेम है तो अगर वो भी है तो वो भी प्रिंट करवा दो। देन यहाँ पे इसे एंटर करते तो सक्सेसफुल हो गया। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे हमें इसकी आईडी मिली है एक्यू आर्ट लोकल होस्ट, और यहाँ पे हमें डेटाबेस मिला। यहाँ पे आप देख सकते हो करंट डेटाबेस एक्यू आर्ट है। तो फिर अब हम इसे इसके अंदर और जाते हैं और डिटेल्स देखते हैं हमें क्या क्या मिल सकता है। तो यहाँ पे मैं SQLMap दूंगा, कॉल दूंगा। यहाँ पे मैं ऐसे ही, यहाँ पे हमें थोड़े चेंजेस करने पड़ेंगे जो कि है, और हमें डेटाबेस तो मिल गया लेकिन हमें टेबल नहीं मिला है। तो टेबल के लिए हम डिफ़ॉल्ट टेबल फाइंड करेंगे पहले, टेबल्स। तो अब करते हैं हम इसे एंटर। तो अब जो भी हमें डेटाबेस का कॉलम मिला था उसके अंदर कुछ ये टेबल्स है जो कि आर्टिस्ट, कार्ड्स और फीचर्ड, गेस्ट बुक। तो यहाँ पे यूज़र्स है, यहाँ पे यहाँ पे यूज़र्स की आईडी हो सकती है या फिर पासवर्ड। तो आइए हम इसके अंदर जाते हैं, इसके अंदर क्या सेव है।
तो अभी फ़िलहाल हम उस वेबसाइट के अंदर जा चुके हैं और जहाँ पे भी वो लोग सेव करते पासवर्ड्स या फिर कोई भी डिटेल्स हम उसे फेच कर रहे हैं। तो अब मैं फिर से वही कमांड दे दूंगा और हमें टेबल मिल चुका है। तो हाइफन टी और जो भी था यूज़र्स, और मैं यहाँ पे करना चाहूँगा डंप क्योंकि हमें वो चाहिए। तो मैं इसे करता हूँ एंटर। तो यहाँ पे डेटा को फेच करेगा, मैं इसे एंटर कर देता हूँ, डिफ़ॉल्ट पे रन होने देते हैं इसे। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे डेटा को फेच कर रहे हैं डेटाबेस से। तो उम्मीद है कि ये जल्दी हो जाए। ओके, तो यहाँ पे हमें कुछ डिटेल्स मिले हैं। और नेम और जॉन स्मिथ है और एड्रेस ये है 21 स्ट्रीट, और यहाँ पे पास, पासवर्ड है ईमेल, सॉरी टेस्ट। तो हमें यहाँ पे पासवर्ड मिल चुका है, यूज़र भी यहीं कहीं होना चाहिए आई गेस। हाँ, यू, यूज़र नेम भी टेस्ट है और पासवर्ड भी टेस्ट है। तो आइए हम इसे ट्राई कर लेते हैं, टेस्ट करने में क्या जाता है। तो यहाँ पे हम वो डिटेल्स डालते हैं जो कि हमने SQL injection से निकाला, हमें जो भी डेटाबेस में डिटेल मिले। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ टेस्ट, और यहाँ पे यूज़र में भी टाइप कर देता हूँ टेस्ट, तो करते हैं एंटर। ओके, तो यहाँ पे हमें डिटेल्स मिल चुके हैं, हम वेबसाइट के अंदर जा चुके हैं और जो भी डिटेल्स है यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के डिटेल, ईमेल्स, तो ऐसे वेबसाइट्स कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं। तो हम प्रिवेंशन की बात कर लेते हैं, हम उसे कैसे प्रिवेंट करें। तो सबसे पहले तो नेवर ट्रस्ट एनी इनपुट, और आप एक पर्टिकुलर फायरवॉल या फिर एक बैरियर लगा दो जिससे हम हाँ मलिशियस इनपुट ना हो पाए, और एक्सेस कंट्रोल रख दो, इस यूज़र को सिर्फ इतना ही एक्सेस मिलेगा। एक बार को अगर वो यूज़र हैक्ड हो गया तो उसके पास ज़्यादा प्रिविलेज नहीं होना चाहिए जिससे वो हार्म कर पाए ऑर्गेनाइजेशन को। मॉनिटरिंग अलर्ट सिस्टम भी लगा सकते हैं, या फिर ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हम एक एनालिस्ट को बैठा सकते हैं जो कि ट्रैफिक को एनालाइज करेगा। एसक्यूएल में क्या होता है, यहाँ पे आ, कुछ हार्मफुल मेलिशियस इनपुट दे देते और डेटाबेस हमें डेटा दे देता है, या फिर वो एरर बेस हो गया, बुलियन बेस, टाइम एरर, जो भी ये रहता है, इसके हिसाब से हमें डेटा मिल जाता है। तो खैर ये सिर्फ नॉलेज और एजुकेशनल पर्पज़ के लिए था। तो कैसा लगा please let me know in the comment. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So bye.